पराग अगरवाल के बाद भारतियों के लिए एक अच्छी खबर अमेरिका से आई है अशोक एलस्वामी नाम के एक शक्स को टेसला के मालिक एलन मस्क ने और्ट पाइलिट टीम का हेड न्यूक्त किया है खुद एलन ने इसकी जानकारी एक ट्वेट के जरिये दी है अशोक पहले ऐसे भारतिय मूल के शक्स है जेने अमेरिका में स्थित इलेक्ट्रिक वीकल एनरजी कमपनी टेसला ने और्ट पाइलिट टीम के लिए हायर किया है इससे पहले एलन मस्क एक टीवे इंटेव्यू में भी इस बात का जिक्र कर चुके है इसके अलावा एलन मस्क ने कहा है कि टेसला की ऑटो पाइलिट की आर्टिफिशिल टीम काफी टारेंटेट है अब हम आपको अशोक के बारे में बता देते हैं अशोक टेसला से आठ साल से सौफ्ट्वेर एंजिनियर के तौर पर जुड़े हुए है साल 2014 में उन्हें आटो पाइलिट डिविजिन के लिए सौफ्ट्वेर एंजिनियर नुक्त किया गया था साल 2016 तक वे टेसला में सीनियर सौफ्ट्वेर एंजिनियर के तौर पर प्रमोट हुए साल 2017 में उन्हें एक बार फिर प्रमोट कर, सीनिय स्टाफ सॉफवेर एंजिनियर न्यूप्त कर दिया गया था इसके बाद उन्हें साल 2019 में आटो पाइलेट सॉफवेर टीम का डारेक्टर बना दिया गया टेसला में जॉइनिंग से पहले अशोक वोक्सवेगन इलेक्टरोनिक लाप से जुड़े थे इसके अलावा उन्हें ने दो साल वेब को वीकल कंट्रोल सिस्टम में भी काम किया उन्होंने चिन्ने के गुई इंजिनिरिंग कॉलिज से इलेक्टरोनिक्स और कम्मिनिकेशन एंजिनिरिंग फील्ड में बैचलर और कॉर्नेगी मेलोन युनिवरसिटी से रोबोटिक सिस्टम डिवेलपमेंट में मास्टर डिगरी की है